आज भगवान सुधर्मा नाम की सभा में बैटे हुए थे और वहाँ बैट करके अपने पुत्रों को और सब को समझा रहे थे, सब को बोल रहे थे कि डख्टी के पास ये चार साधन हैं बिगड़ने के अगर बिविक नहीं है तो भगवान अपने पुत्रों को बुला करके के रहे थे कि आज कल मैं समझता हूँ मैंने देखा है, सुना है कि आज कल आप हों संतों का अपमान कर रहे हैं और यह तो ठीक नहीं है क्योंकि संत मेरा हिरदाय है संतिका जो अपमान करता है मैं उसे छोड़ता नहीं मैं उसके रक्षा नहीं कर सकता लेकिन भगवान की पुत्रों ने ये बात माने नहीं ध्यान नहीं दिया तो एक बार जामबती का पुत्र था जिसका नाम था सामब जो सिव और पारवती की किरपा से प्राप्त हुआ जो बहुत सुंदर था उसको साड़ी पहनाई और पेट पर कपड़े बांद दिये गर्वबती जैसे महला का इस्थिती बना करके घुंगट लगा करके भगवान पुष्ण की पुत्र और रिष्ण की पास में चले गए जहां रिष्णी तपश्चा कर रहे थे कि विश्वामित्रों असितिकंडवों दुर्वासा ब्रगुर अंगिरा कश्यपों वाम देवो वत्री वसिष्टो नारदाया कौन कौन रिष्ई थे विश्वामित्रों असित्व, कंडवर रिष्ई, दुर्वासा रिष्ई, भ्रगुर रिष्ई, अंगिरा रिष्ई, कश्यप जी, बाम देव जी और वसिष्ट जी, अत्री रिष्ई और नारद जी यह तपश्चा कर रहे थे संतों की पहँचान करने के लिए, प्रेक्शन करने के लिए साम्ब को जनाने साड़ी पहना करके, और गर्वबती जैसी स्तिती बना करके, पेट पर कपड़ों का पोटला बांद करके, जाकर के खड़े हो गए, और भगवान प्रिष्ट की पुत्रों ने कहा उन दुशियों से, कि महात्मा जी बताईए, इस इस्त्री के गर्व से संतों ने कहा, तुम पृष्ट की फुत्र होने के बावजोद भी, तुमें बिल्कुल भी मर्यादा का ज्यान नहीं है, तुम जानते नहीं है, कि महात्मा उसे रिष्टों से कैसे बाट तलाब किया जाता है, तुम बिनूत करने के लिए यह होना हमारा, जाओ, हम भी तुम से कहते हैं, इस इस्तरी के गर्व से, ना पुत्र होगा, ना पुत्री होगी, इस इस्तरी के गर्व से, लोहे का मुसल होगा, और वो मुसल ही, तुमारे यत्वंस्यों को नस्ट करने बाला होगा, जिशों ने साप दे दिया, जब यह साप दिया, तो भगवान के पुत्र घबर आए अपने नाना गुरुसेन के पास आए कि हमने गलती कर दिया अब क्या करें भगवान किस्ट ने बहुत संभाया था लेकि नहीं माले जब साम्ब की उदर से पोटला कपड़ों का हटाया खोला तो उसमें क्या नजर आया लोही का मुशल लोही का मुशल नजर आया उसमें किस मुशल को गिस गिस करके समुद्र में फैक दिया उसके परताब से एक एर का नाम की धास समुद्र के किनारों पर इकरती हो गई इसे हम सरकंडा कहते हैं सरकंडे की उत्पती इस मुशल से हुई साफ़त मुशल से जो छोटी से नौक बची थी वह भी समुद्र में फैके दी वह एक मचली ने निगल ली एक भील मचली को पकड़ करके लाया जो उसका पेट चीरा गया तो वही मुशल की नौक मिल गई उसने अपने बान में लग साथों के साफ से इद्वंस नस्ट होने लगा परस पर आपस में लड़ने लगे विवाद होने लगा भगवान को लक्षन अच्छा नजर नहीं आया संतों के साफ से अब सब कुछ नस्ट होने वाला भगवान ने अपने दारों के नाम की सार्थितों बुलाया और कहा के जाओ यद्वंसों से कहरे जिए का मिरी द्वारिका समुद्र में बिलीन हो जाएगी सभी अपना अपना घट छोड़ दी थी भगवान एक बन में पीपल की ब्रक्ष के नीचे अर्द सैना अवस्ता में लेटे हुए थे उल्टे पैर के उपर अपना पैर रख करके तलबा दीख रहा था वो तलबा इतना चमक रहा था कि मालो एक किसी की आग है सोनक जासे था पक रहा था जब भील बन में आया तो इस भील को लगा कि कोई हिरन की आँख समक रही है उसने वही सापित नौक वाला जो बान लगाया चरहा करके भगवान तिसने की उस पैर में मारा रख्त की धार पहने लगी जब भील समीत में आया तो देखा कि मैं तो गड़ी अपराद कर दिया सब्सक्राइब करने लगा बगवाल ने का चंता मत करो मेरा तुम इस नम्में बज़दा लेने के लिए क्योंकि मैंने भी शुक्दुरीव को बचाने के लिए छुपकर की बाली को बान मारा था और वही तुम बाली हो आज भील बन करके मुझे बान मारने आयो हो जाओ तब्यम सुभुख तब्यम जो जैसा कर्म करता है जैसा फल उसको मिलता है यद्वन्सों ने द्वारका को खाली कर दिया बल्लाम भी सेशनाग बन करके समुद्र में विलीन हो गए भगवान ने अर्जुन से कहा अर्जुन जाओ मेरी सभी रानियों को ले जाकर के रधा रानिक के चर्णों में निवास कराओ अब ये सब कुछ बिलीन होने वाला है देखते देखते सोने की जो द्वारका थी वो महल था समुद्र में बिलीन हो गया और भगवान की रानियों को जबले करके अर्जुन जा रा था तो भगवान सोयम धील बन करके अर्जुन से अपने रानियों को छीन लिया चुराकी ले गए कि समय समय की बात है समय बड़ा बलबान दीलन लूती गोपिका वही अर्जुन बही बान समय का प्रढ़ाव था क्योंकि अर्जुन को बड़ा अभिमान था अपने गांडी धनुस पर और बल पर भगवान ने यह ज्याद कराया कि तुम्हारा बान की सकती तुम्हारा बल तुना गांडी धनुस यह समय मेरे प्रताप से ही चलाय जा रहा है भगवान ने अपने गांडियों को राधार आने के पास छोड़ा देवता आकास में खड़े हैं पोश्वगर्शन कर रहे हैं भगवान कब जाएंगे और काम फूलों की बढ़शा करें सब्सक्राइब करें रामकृष्ण शास्त्रीजी के यूट्यूब चैनल को और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बल आइकन को दबाना न भूलें